Hello everyone, welcome to cook with Shagun. आज हम बनाएंगे til patti, तिल पापड़ भी इसे बोल सकते हो और til papdi भी बोल सकते हो। ये बहुत ही क्रिस्पी बनती है और आज हम इसे गुड़ से बनाने वाले हैं और ये फटाफट बन जाती है। यहाँ पे मैंने एक कप सफ़ेद तिल लिया है। यहाँ पे हमें जो तिल है उसे मीडियम आंच पे भून लेना है। तिल को ज़्यादा हमें नहीं भूनना है, काला ना हो जाए उस बात का हमें ध्यान रखना है। करीबन दो तीन मिनट के लिए हमें इसे भूनना है। उसके बाद हम इसे एक प्लेट में ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसी कढ़ाई में हमें सवा कप गुड़ लेना है और आधी बड़े चम्मच यहाँ पे घी डालेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे बिल्कुल मीडियम आंच रखेंगे गैस की, क्योंकि हमें यहाँ पे हाई फ्लेम पे गुड़ को पिघलाना नहीं है, वरना गुड़ हमारा जलने लगेगा। कई बार क्या होता है कि साइड में से जल जाता है, बीच में से गुड़ अखा रह जाता है। तो हमें यहाँ पे सबसे पहले मीडियम आंच पे गुड़ को पिघलाना है और इस तरह से दबाते जाना है और गुड़ को पिघलाते जाना है। थोड़ा सा इस तरह से गुड़ पिघल जाए उसके बाद हम गैस की आंच बिल्कुल धीमी कर देंगे, एकदम लो आंच पे हम इसे पकाएंगे। थोड़े मिनट के बाद गुड़ पकने लगेगा तो आप देखोगे कि उसका कलर थोड़ा डार्क ब्राउन कलर हो जाएगा। और इसी स्टेज पे हमें क्या करना है, एक पा, पानी वाला बाउल लेना है, उसके अंदर थोड़ा सा गुड़ का ये मिक्सचर डाल देंगे। जैसे ही हम मिक्सचर डालेंगे और इसे बाहर निकालेंगे तो थोड़ी देर के बाद ये थोड़ा सा क्रंची हो हो चुका होगा। हम इसे तोड़ेंगे तो पपड़ी कैसे टूटती है वैसे ये टूट जाएगा, यानी कि ये परफेक्ट गुड़ हमारा पक चुका है। तो इसी स्टेज पे हम गैस बंद कर देंगे। तिल को हमें गुड़ के मिक्सचर के साथ बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है, पूरी तरह से ये कोट हो जाए तिल के ऊपर, उसी तरह से हमें करना है। दूसरी साइड मैंने पहले से ही एक स्टील की प्लेट ली है, उसको मैंने घी की मदद से ग्रीस कर लिया है। अब हम आगे की जो प्रोसेस करेंगे वो हमें बहुत स्पीड में करना है। जो ये मिक्सचर है हमारा तिल पपड़ी का, इस ट्रे में हम डालेंगे और फटाफट डालेंगे और फटाफट हम इसे स्प्रेड करेंगे। यहाँ पे मैं स्पैचुला की मदद से इसे स्प्रेड कर रही हूँ और ये बहुत ही गर्म होता है, तो आपको ध्यान रखना है कि आपके हाथ में चिपक ना जाए, वरना आपके हाथ जल भी सकते हैं। यहाँ पे अच्छी तरह से मैं इसे स्प्रेड करूँगी क्योंकि हमें यहाँ पे तिल पपड़ी एकदम पतली पतली बनानी है। जितना ये गर्म होगा उसी टाइम में ये स्प्रेड होगा, वरना ये जम जाएगी। तो आपको ये काम फटाफट से करना है। थोड़ा ये मिक्सचर बचा था तो मैंने दूसरी प्लेट में इसे सेट कर लिया है। मैंने पहले से ही दो प्लेट ग्रीस करके रखी थी, शायद मुझे दो प्लेट की ज़रूरत पड़ जाए, लेकिन एक ही प्लेट में हमारी पतली सी पपड़ी सेट कर दी है हमने। अब उसी टाइम में हम चाकू की मदद से इसको स्क्वायर पीसेस में शेप दे देंगे। तो क्या होगा कि जैसे ये पपड़ी हमारी ठंडी हो जाएंगी सेट होने के बाद, तो ये स्क्वायर में पीसेस इसके निकलेंगे।
पंद्रह मिनट के बाद ये पपड़ी हमारी सेट हो चुकी है। आप देख सकते हो कि प्लेट में से ये आसानी से निकल रही है और एकदम क्रिस्पी सी ये बनी थी til papdi और गुड़ से बनी है, तिल से बनी है, तो ये बहुत ही हेल्दी है। आप इस तरह से इस मेज़रमेंट के साथ ज़रूर एक बार ये til papdi बनाना, आपको बहुत अच्छी लगेगी। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, आपके फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप में इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हो। और अगर चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हो तो लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसके ऊपर क्लिक करिए, उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसके ऊपर प्रेस कर दीजिए, तो जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँगी न्यू तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगी। Thank you for watching.